Hello everyone, welcome to Vartti kitchen. आज हम वर्ती किचन में बनाने जा रहे हैं गुड़ की rasmalai. तो देख लेते हैं हम इसकी रेसिपी।
सबसे पहले एक बड़े बर्तन में लेंगे दूध। यहाँ पे मैंने डेढ़ लीटर पैकेट वाला दूध लिया, आप गाय या भैंस का ले सकते हैं। इसमें एक बॉयल आने तक बॉईल करना और इसे बीच बीच में चलाते रहना ताकि दूध नीचे तले पे ना लगे। एक बोल में लेंगे यहाँ तीन tablespoon नींबू का रस, मिक्स करेंगे तीन tablespoon पानी। यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया क्योंकि दूध में एक बॉयल आ गया था। अब यहाँ पे हम डाल देंगे इसमें जो हमने नींबू और पानी का मिक्स बना करके रखा था, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसे मिक्स करते हुए जाएंगे ताकि दूध फट जाए। तो यहाँ पे हमें नींबू और पानी का मिक्सचर इसमें तब तक ऐड करना है जब तक कि दूध अच्छे से फट जाए और chena और पानी बिल्कुल अलग-अलग हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दूध अच्छे से फट गया है, chena और पानी जो है वो बिल्कुल ही अलग-अलग से हो गए हैं। मैं यहाँ पे आपको जूम करके दिखाती हूँ कि दूध कितने अच्छे से यहाँ पे फट गया है। तो चलिए अब हम इसे फटाफट से छान लेते हैं। तो इसे छानने के लिए कोई भी साफ कॉटन का कपड़ा ले ले या फिर बड़ी वाली छलनी ले ले। मैं यहाँ पे इसे बड़ी वाली छलनी में छान रही हूँ। इसे छान लेने के बाद हम दो से तीन बार ठंडे पानी से इसे वॉश कर लेंगे ताकि नींबू का जो भी खट्टापन है वो निकल जाए। और ठंडे पानी से वॉश करने से chena जो है वो सॉफ्ट बना रहता है। इसके बाद इसे हल्के हाथों से प्रेस करेंगे और रख देंगे लगभग एक घंटे के लिए। तब तक हम रबड़ी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने फिर से पैकेट वाला ही दो लीटर दूध ले लिया है और अब हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे बॉईल करेंगे। लगभग हाफ होने तक हमें इसे रिड्यूस करना है। यहाँ ऐड करेंगे हम केसर वाला दूध, मिक्स कर देंगे। पाँच से छह हरी इलायची को अच्छे से क्रश कर लेंगे और उसे भी यहाँ पे हम ऐड कर देंगे। rasmalai में इलायची का फ्लेवर काफी अच्छा लगता है तो इसे जरूर ऐड करें। यहाँ पे इसी तरह से इसे चलाते हुए हम थर्टी परसेंट जितना रिड्यूस कर चुके हैं, लेकिन इसे अभी और थोड़ा सा रिड्यूस करना है। लेकिन यहाँ पे मैं पहले छेने के बॉल्स बना लेती हूँ क्योंकि chena जो है वो सेट हो गया है। तो मैंने गैस की फ्लेम को लो कर दिया है और अब हम पाँच से छह मिनट तक छेने को अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि chena जो है वो चिकना हो जाए। जब हम इसके बॉल्स बनाए तो उस पर कोई भी क्रैक्स ना हो। तो यहाँ पाँच मिनट तक मैंने मैश करा है, chena अच्छे से सॉफ्ट हो गया। इसके हम फटाफट से बॉल्स बना लेते हैं। तो इस तरह से आपको सारे बॉल्स बना लेने हैं। देखिए बिल्कुल चिकना बॉल है, एक भी क्रैक नहीं है। इसे फटाफट बॉईल कर लेते हैं। तो मैंने बगल वाले बर्नर पे शिफ्ट करा है रबड़ी को और इस वाले बर्नर पे मैंने बड़ी कढ़ाई में डाला है दो कप पानी, एक कप गुड़। इसे मिक्स कर लेंगे और तेज बॉईल आने देंगे। जब चाशनी में अच्छे से बॉईल आने लगेगा फिर हम एक एक करके अपने छोटे छोटे छेने वाले बॉल को डालते जाएंगे और दस से बारह मिनट के लिए इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम पका लेंगे। और रबड़ी को भी बीच-बीच में चलाते रहे वरना रबड़ी गाढ़ी हो गई है तो वो नीचे लग सकती है। बारह मिनट के बाद रसगुल्ले अच्छे से पक गए हैं तो मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया और रबड़ी को भी मैंने ऑफ कर दिया। अब दोनों को ही हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। यहाँ पे हमारे छोटे-छोटे से रसगुल्ले बन के तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं ये कितने सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं। और यहाँ पे रबड़ी भी अब थोड़ी सी ठंडी हो गई तो हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ कप गुड़। इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे ये अभी आपको थोड़ी सी पतली लग रही होगी क्योंकि ये अभी थोड़ी गर्म है। तो चलिए फटाफट से इसे प्लेट कर लेते हैं हम। तो यहाँ पे पहले हम डाल देंगे अपने छोटे वाले रसगुल्ले को हल्का हल्का सा स्क्वीज करके। इसके ऊपर से हम डाल देंगे जो हमने तैयार करी है रबड़ी, उसे डाल देंगे यहाँ पे हम दो कलछी भर करके। इसके बाद हम इसे गार्निश करने के लिए इसके ऊपर से डाल देंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, जो भी आपको पसंद हो। मैं यहाँ पे पिस्ता और आलमंड्स डाल रही हूँ। बनकर तैयार है गुड़ की rasmalai. कैसी लगी मुझे जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।